Praise the Lord. दोस्तों, हम आपका स्वागत करते हैं आज रात की प्रार्थना में। और प्रार्थना में जाने से पहले हम परमेश्वर के वचन की ओर देखेंगे, फिर हम आपके लिए, आपके परिवार के लिए और बीमारों के लिए प्रार्थना करेंगे। आप हमारे साथ में इस पूरी प्रार्थना में बने रहें। और आज मैं आपसे बात करना चाहता हूं भजन संहिता 66 और उसके 12 पद से, जहां पर कुछ इस प्रकार से लिखा है।
तूने घुड़चढ़ों को हमारे सिर के ऊपर से चलाया, हम आग और जल से होकर गए, परंतु तूने हमको उबार के सुख से भर दिया है। आमीन।
दोस्तों, यहाँ पर परमेश्वर का वचन कहता है कि हम आग और जल में से होकर गए, परंतु प्रभु तूने हमें उस कंडीशन से, उस परिस्थिति से तूने हमें बाहर निकाला, तूने हमें वहां से उभारा और हमें सुख से भर दिया।
आमीन। आमीन। Praise the Lord.
दोस्तों, हम लोग देखते हैं जब इजरायली लोगों के सामने लाल समुद्र था और पीछे से उनको पकड़ने के लिए फिरौन की सेना आ रही थी, तब परमेश्वर ने उनके लिए अद्भुत आश्चर्य कर्म किया और लाल समुद्र दो भागों में बंट गया और सारे इजरायली स्थली स्थल दूसरे पार निकल आए।
Praise the Lord.
मानो वे लोग जल से होकर निकले, परंतु उनकी हानि नहीं हुई और दूसरी पार जाकर वे लोग खुश हुए, आनंदित हुए, क्योंकि उनका दुश्मन जो उनके पीछे पीछे उन्हें मारने के लिए, उन्हें पकड़ने के लिए आ रहा था, वो तो समुद्र में सारे के सारे डूब गए।
Yes. Yes.
उनके घुड़सवार जितने भी सवार थे वो सब के सब, जितने भी सैनिक थे, सब के सब उस समुद्र में डूबकर मर गए।
Yes.
परंतु इजरायली लोग, जो परमेश्वर पर भरोसा रखने वाले लोग, उनके लिए प्रभु ने अद्भुत आश्चर्य कर्म किया और वो जल से होकर दूसरी पार निकल आए।
Amen. Yes.
यही परमेश्वर का वचन आज यहाँ पर कहता है कि हम जल से होकर निकले, हम आग से होकर निकले, तूने हमें वहां से उभारा, परंतु हमारी हानि नहीं हुई और हमें तूने सुख से भर दिया।
Praise the Lord.
हम सदरक मेशक अबेदनगो के जीवन में देखते हैं कि वे आग के भट्टे में डाल दिए गए, परंतु वहां भी उनकी कोई हानि नहीं हुई।
Amen. Yes.
परमेश्वर ने वहां उनके बीच में परमेश्वर उपस्थित हो गए और परमेश्वर ने उन्हें वहां से बाहर निकाला सुरक्षित, और उनकी किसी प्रकार की हानि नहीं हुई।
Yes.
मानो उनको परमेश्वर ने सुख, आनंद से, खुशियों से, आशीषों से भर दिया हो।
Amen. Yes. Amen.
यही परमेश्वर का वचन आज शाम में कहता है कि हम जल से होकर, आग से होकर गए और तूने हमें उभारा और सुख से भर दिया।
Praise the Lord.
दोस्तों, आज शाम में मैं आपसे भी कहना चाहूंगा, हो सकता है आपके जीवन में भी कुछ ऐसी परिस्थितियां आए जब आपको मानो आग से होकर गुजरना पड़ रहा हो, मानो आपको पानी समुद्र से होकर गुजरना पड़ रहा हो, ऐसी समस्याओं से, ऐसी विपत्तियों से, ऐसी परेशानियों से होकर, ऐसे सताव से होकर मानो आपको गुजरना पड़ रहा हो।
Yes.
परंतु मैं आपसे कहूंगा कि परमेश्वर उस समस्या से हमें बाहर निकालने वाला परमेश्वर है, वहां से उभारने वाला परमेश्वर है, वहां से छुटकारा देने वाला परमेश्वर है।
Amen.
वो हमारे संग में है और वो आपको निश्चय वहां से बाहर निकालेगा, उस समस्या से बाहर निकालेगा, उस परिस्थिति से बाहर निकालेगा, उस दुख से बाहर निकालेगा, उस समस्या से बाहर निकालकर आपके जीवन को सुख, आनंद, खुशी, आशीषों से भर देगा।
Yes. Amen. Praise the Lord.
सो प्रभु आपको इस वचन के द्वारा बहुतायत से आशीष दे।
Amen.
आमीन।
आमीन।
दोस्तों, इस समय होगा जब हम एक गवाही को सुनेंगे किस प्रकार से प्रभु अपने लोगों को समस्याओं से बाहर निकालकर उनके जीवनों को सुख से भर रहा है। उसके बाद हम प्रार्थना में जाएंगे। आप हमारे साथ में इस प्रार्थना में बने रहे।
जय मसीह की sister and brother, God bless you. प्रभु आपको, आपके परिवार को, आपकी टीम को बहुत ऐसे आशीष दे। मेरी ये गवाही है कि मैं चार पाँच सालों से बहुत ही पीड़ित थी दर्द से। मुझे गठिया प्रॉब्लम हो गई थी चार पाँच सालों से और मैं रोज़ रोज़ दवा खाती थी, लेकिन मुझे कोई आराम नहीं मिलता था। यहाँ तक कि डॉक्टर ने बोल दिया था कि मेरी बीमारी ठीक नहीं होगी, ये लाइलाज बीमारी है जो कभी नहीं ठीक होगी, आप दवा के ऊपर निर्भर रहेंगी। लेकिन मुझे प्रभु को पूरा भरोसा था कि प्रभु मुझे चंगा करेगा। और मैं Amrita बहन और pk भैया का यूट्यूब पे रोज़ डेली प्रार्थना सुनती थी, जिसकी वजह से मुझे हिम्मत मिलती थी, मुझे ताकत मिलती थी। और मैंने WhatsApp पे फ्रेंड Prayer रिक्वेस्ट भी भेजा था, जो pk भैया ने हमारे लिए प्रार्थना की। और उस दिन से लेके आज चार पाँच महीने हो गए हैं, लेकिन उस दिन से आज तक मुझे कोई भी असहनीय दर्द नहीं हुआ और मैं अब बिल्कुल ठीक हूँ। मैं प्रभु का तहे दिल से धन्यवाद करती हूँ और आपको और आपके परिवार को, आपकी टीम को और सबको आपको प्रभु के नाम से आशीष देते हैं। जय मसीह की।
सो हम प्रभु यीशु मसीह का धन्यवाद करते हैं आज की सुंदर शाम में इस सुंदर सी गवाही के लिए। जैसे कि प्रभु यीशु मसीह ने इनकी प्रार्थना का उत्तर दिया, ऐसे ही प्रभु यीशु मसीह आप सबकी प्रार्थना का उत्तर देना चाहते हैं। सो प्रभु आपको इस गवाही के द्वारा बहुतायत से आशीष दे। आइए हम सब मिलकर प्रभु यीशु मसीह से आज की शाम में प्रार्थना करें। धन्यवाद, धन्यवाद, धन्यवाद करते हैं स्वर्ग में विराजमान पिता के दाहिने मेरे प्रभु यीशु मसीह, हम आपका धन्यवाद करते हैं। धन्यवाद करते हैं पिता परमेश्वर, पुत्र परमेश्वर, पवित्र आत्मा परमेश्वर। धन्यवाद करते हैं परमेश्वर तेरे पवित्र और मीठे नाम के लिए पिता। धन्यवाद करते हैं तेरी विश्वास योग्यता के लिए प्रभु, तेरी भलाइयों के लिए मेरे परमेश्वर। और धन्यवाद करते हैं प्रभु कि अपने प्राणों को देकर हमारे प्राणों को बचाने वाले यीशु, हमें अब आपका धन्यवाद करते हैं। हमारे लिए परमेश्वर प्रभु आप पिता परमेश्वर हमारे लिए पिता पिता से विनती करने वाले आप प्रभु हैं खुदा। हम धन्यवाद करते हैं पिता, हमें बहुत करीब से जानने वाले आप परमेश्वर हैं खुदा। हमारे मन के प्रभु उस रहस्यों को, उन गूढ़ भेदों को आप भली भांति प्रभु हमारे बोलने से पहले जानते हैं। हाँ मेरे प्रभु तेरा धन्यवाद, क्योंकि तू सर्वज्ञानी है, धन्यवाद करते प्रभु यीशु मसीह, ओ पवित्र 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 परमेश्वर, धन्यवाद। आज की शाम में जितने भाई बहन, नौजवान, बच्चे, बुजुर्ग एकांत में या फिर अपने परिवार के साथ में या फिर सब मिलकर प्रभु इस प्रार्थना में शामिल है, यीशु मसीह के पवित्र नाम से पिता वो आशीष पाए और तेरी उपस्थिति से भर जाए, वो महसूस करे प्रभु आज की शाम में कि प्रभु तू सर्वशक्तिमान परमेश्वर उनके मध्य उपस्थित है, उनकी प्रार्थना सुनने के लिए, उन्हें अपने गले से लगाने के लिए, उनके दुखों को लेने के लिए और उन्हें सुख से भरने के लिए परमेश्वर आप आज की शाम में मौजूद हैं। धन्यवाद प्यारे यीशु, सच में आप हमसे बहुत प्रेम करते हैं। हाँ प्रभु, आप इन भाई बहनों से, इनके परिवार, इनके बच्चों से बहुत प्रेम करते हैं, क्योंकि आपने इन्हें बुलाया है अपनी पवित्र संगति में परमेश्वर पिता। थैंक यू लॉर्ड जीसस, हम सबको कॉल देने के लिए परमेश्वर धन्यवाद, हम सबके जीवनों को बचाने के लिए धन्यवाद, हम सबका छुटकारा करने के लिए धन्यवाद। यदि पिता आज दिन भर में पिता हम लोगों से प्रभु जी आपके बेटे बेटियों से कोई भी गुनाह, कोई भी गलती, कोई भी अपराध प्यारे यीशु हुआ है तो पिता आप क्षमा करें प्रभु जी। लॉर्ड आप ही तो हैं जो हमारे अधर्मों को क्षमा करने वाले पर-, परमेश्वर हैं, पवित्र पाक साफ करने वाले परमेश्वर, क्योंकि प्रभु सबसे अलग आप हैं मेरे पिता। जो आपने हमारे लिए किया प्रभु वो कहीं गुना बढ़कर है। उदयचल से अस्तांचल जितनी ही दूर है उतनी ही दूर तूने हमारे गुनाहों को भी कर दिया प्यारे यीशु। धन्यवादी हैं, धन्यवादी हैं पिता। थैंक यू लॉर्ड जीसस। और हर एक जन प्रभु अपने गुनाहों का अंगीकार प्यारे यीशु आपके सामने कर रहा है, प्रभु आप उन्हें क्षमा करें, प्रभु आप एक नया मौका उन्हें दीजिए। हाँ प्रभु, तो वो उन सारे गलत बातों से फिर कर सही रास्ते पर चलकर आपको महिमा दें। धन्यवाद प्यारे यीशु। आज की शाम में प्रभु जितने भाई बहन प्रभु इस प्रार्थना में शामिल हैं, उनकी समस्या, परेशानियां प्रभु, दुख, बीमारियां, स्ट्रगल्स, चैलेंजेस प्रभु जी, परीक्षाएं उनके जीवन में हैं, तो आज वो हर एक बात आपके सम्मुख लेकर आए हैं, कुछ सोल्यूशन लेने, उस आशा को पूरी होते हुए देखने के लिए प्रभु वो आपके पास आए हैं, क्योंकि आप ही तो हैं पिता जो कार्य करते हैं। जिस प्रकार इजरायलियों के लिए प्रभु, प्रभु जब वो जल से होकर गए तो प्रभु तूने उनके लिए उपाय किया और उनके लिए प्रभु लाल समुद्र को दो भागों में बांट दिया। उस असंभव कार्य को आपने संभव किया, उस मुश्किल को आपने प्रभु आपने आसान किया अपने लोगों के लिए, अपनी पवित्र प्रजा के लिए। प्रभु आज भी आप वही आश्चर्य कर्म करने वाले परमेश्वर हैं। मानो कि प्रभु एक समस्या लाल समुद्र के तरह प्रभु इनके आगे खड़ी है। प्रभु जी जब वो बिजनेस से रिलेटेड प्रॉब्लम आ खड़ी हुई है, जॉब से रिलेटेड प्रॉब्लम आ खड़ी हुई है, फैमिली प्रॉब्लम्स आ खड़ी हुई है पिता परमेश्वर, कुछ मिसअंडरस्टैंडिंग है, कुछ दुविधाएं हैं, कुछ दबाव है जो इनके लाइफ में प्रभु एक लाल समुद्र के तरह प्रभु इनके आगे खड़ा है। परंतु पिता ऐसी सिचुएशन में प्रभु आप अपने लोगों के साथ हैं पिता।
Thank you Lord Jesus. आपने कहा कि आप उन्हें वहां से उबार कर प्रभु सुख से भर देंगे।
Yes.
हाँ प्रभु, इसी समय परमेश्वर उस सारी समस्याओं से, संकटों से, चैलेंजेस से, विरोध से, हाँ प्रभु उस परीक्षा के समय से, उस एडिक्शन से, उस जॉब से रिलेटेड समस्या से प्रभु जी आप उन्हें उभारें और प्रभु उन्हें सुख से भर दीजिए, ताकि उन समस्या से बाहर निकल के वो आनंदित, खुश और मग्न होने पाए और प्रभु बारंबार प्रभु तेरी स्तुति, महिमा, बड़ाई करे और हर बात के लिए धन्यवादी हो सके पिता।
Amen. Yes.
लॉर्ड जीसस, जब बहनें किसी समस्या में है प्रभु, हम नहीं जानते प्रभु आपकी बेटियां किस समस्या में है मेरे प्रभु, किस सिचुएशन से होकर गुजर रही हैं, कैसी परिस्थितियां वो फेस कर रही हैं पिता, आप जानते हैं। और इस समय वो बयां कर रही है प्रभु, आप उस प्रॉब्लम से उन्हें बाहर निकालें।
Yes.
हर एक भाई जो इस समय प्रार्थना कर रहा है प्रभु, उनके लाइफ में जो समस्या है, उनके लाइफ की जो दुविधा है, उनके लाइफ के जो चैलेंजेस है, उनकी लाइफ की जो आशा है जो आप पर लगी है प्रभु, हम दुआ करते कि आज उन भाइयों की उस समस्या, उन आशाओं को, उन दुविधाओं को, उन चैलेंजेस को आप दूर करें प्रभु।
Yes.
और प्रभु इनके जीवन को सुख से भर दें प्रभु।
Amen.
बच्चों के लिए भी प्रभु आप आशीष को दें, बच्चों को भी सही मार्ग पर चलाएं प्रभु, नौजवानों को सही मार्ग पर चलाएं और प्रभु बुजुर्गों को पिता इस बुजुर्गी की अवस्था में प्रभु और अधिकाई से अपने क्लोज आप लेकर जाएं प्रभु जी। धन्यवाद हम सबको प्रभु जो आज की शाम में आपने ये संगति दी है कि आपके वचन से हम सीखें, हम प्रभु आपके दूसरे आगमन की तैयारी में प्रभु जोरों शोरों से लगने पाए प्रभु। और धन्यवाद कि वचन के द्वारा आपने आशीषित किया है।
Yes.
हाँ प्रभु, आप प्रभु समस्या जो हमारे ऊपर पड़ी होती है उन्हें आप दूर करके उनसे हमें उभार लेते हैं और सुख से, अपनी शांति से, अपनी दया से भरते परमेश्वर प्रभु।
Amen. Amen.
तू ही तो है प्रभु जो हमें अपनी करुणा में रखता है परमेश्वर पिता।
Yes.
धन्यवाद पिता, हमारी प्रार्थना को कभी अनसुनी नहीं करता है पिता, क्योंकि तू धन्य परमेश्वर है खुदा।
Yes.
धन्यवाद। आज जितने लोग तुझसे मांग रहे हैं प्रभु, हम नहीं जानते उनके जीवन में, उनके परिवार में, उनके खुद के पर्सनल लाइफ में प्रभु जी जो भी प्रॉब्लम है प्रभु हम नहीं जानते, परंतु आप सर्वज्ञानी, आप इस समय उनके साथ हैं, आप जान रहे हैं उनकी सिचुएशन को पिता।
Ah. Yes.
धन्यवाद परमेश्वर। हम नहीं जानते प्रभु उनके मेंटली, फिजिकली कौन से प्रभु प्रॉब्लम इन्हें आज है मेरे प्रभु, आप उन्हें उन सारी बातों से छुटकारा दें मेरे पिता।
Yes.
इस समय जितने लोग अस्वस्थ हैं, बीमार हैं, वो आज अपने आप के लिए चंगाई की घोषणा करें। वो कहें प्रभु धन्यवाद कि हमारे रोग नष्ट हो गए, हमें कोई बीमारी नहीं है प्रभु, धन्यवाद कि तूने हमारे बीच में से रोगों को दूर किया।
Yes.
आज आप प्रभु के वचन को अपने लिए अनाउंस करें, अपनी बीमारी के विरोध में अनाउंस करें। यीशु मसीह इसी समय आपको छुटकारा देंगे।
Amen.
हालेलुया पिता, आपके लोगों ने आपके वचन पर भरोसा किया है।
Thank
इसी समय प्रभु वचन पर भरोसा करने के अनुसार प्रभु आज इनके सारे रोग नष्ट हों यीशु के नाम।
you. Yes. यीशु के
सारा दर्द चला जाए यीशु के नाम से, हर एक इन्फेक्शन, हर एक एलर्जी नष्ट हो यीशु मसीह के नाम से प्रभु जी।
यीशु के
हर एक प्रॉब्लम यीशु के नाम से दूर हो जाए प्रभु यीशु मसीह।
Yes.
शरीर से रिलेटेड, स्किन से रिलेटेड हर एक प्रॉब्लम नष्ट हो जाए, हड्डियों से रिलेटेड हर एक प्रॉब्लम दूर हो जाए, मांसपेशी और नसों से रिलेटेड हर एक प्रॉब्लम दूर हो जाए, सर से लेकर पैरों तक आपके लोग चंगे हो जाएं, अंदरूनी बाहरी अंग हर एक अंग काम करने लगे यीशु के नाम से।
यीशु Yes. Yes.
जो हॉस्पिटल में खुदावंद आप उन्हें नया जीवन दे प्रभु, ताकि सुरक्षित रिकवर होकर वो घर आकर पिता आपके नाम की महिमा करें।
Amen.
लॉर्ड धन्यवाद। जितने लोग आज बीमारों के लिए प्रार्थना करें और वो स्वयं अपनी बीमारी के लिए प्रार्थना कर रहे हैं, पिता यीशु के पवित्र नाम से इसी समय वो चंगे हो जाएं। Thank you Lord Jesus for your complete healing Lord.
Amen.
धन्यवाद कि आपने अपने लोगों को चंगाई दिया है प्रभु। धन्यवाद करते हैं। आज की रात में अच्छी नींद दे, बुरे सपनों से आज़ाद करें, डर से आज़ाद करें, नेगेटिव थॉट से आज़ाद करें, दुष्ट के बंधनों से आज़ाद करें, आपके लोग छुटकारा पाएं यीशु के नाम से। लॉर्ड वो फुल ऑफ फ्री हो यीशु मसीह के नाम से।
Amen.
धन्यवाद करते हैं सारी बातों में पिता, धन्यवाद, आदर, महिमा आपको देते हैं। जितने भाई बहनों ने प्रेयर रिक्वेस्ट दिया है सबके जीवनों में कार्य कीजिए, यीशु के नाम से विनती मांगते हैं, आमीन, आमीन और आमीन।
Amen.